लोग सबाचुनाव 2024 के पांच चरणों का मत्यदान खत्म हो चुका था लेकिन अब छटी चरण को लेकर जो लडाई चल रहे थी वो भी आज फाइनली खत्म हुई लेकिन इस बीच आज सबसे अच्छी तस्वीर टप सामने आई जब भारत के मुख्यन आए धीश डी वाइच चंदरचूर अपना वोट देने पहुंचे हुए थे जो इसके बाद वो मीडिया से भी मुखातिब हुए थे बताते कि छटे चरण में दिल्ली के साथ सीटों समेट 58 सीटों पर बोटिंग थी डिल्ली में भिशड गर्मी के बीच भी वोटर्स में जड़ा उत्साथ देखने को मिल रहा था हलाकि मददान वाले दूसरे राज्यों के मुकाबले यहां कुछ कम ही देखी डिल्ली में शाम 5 बजी तक काकड़ा बता दे तो 54 प्रतिशत वोटिंग की खबर थी इसी बीच सुप्रिम कोट के मुक्षिन आधिश डिवाई चंद्रचूर ने भी राष्टिय राजधानी में अपना वोट डाला वोट डालने के बाद मेडिया से मुखादिब होते वे CJI डिवाई चंद्रचूर ने कहा कि देश के सभी नागरिकों के अपने इस करतब्य का पालन करना चाहिए उन्होंने जंता से भी अपील की कि मेरा पूरा जीवन भारति ये कानुन विवस था और समविधान से जुडाव भाए आज मैंने वोट डाल कर एक नागरिक के रूप में अपने करतब्य का पालन किया है ये हर एक नागरिक का बहुत बड़ा करतब्य होता है बता दें कि छटे चरण के चुनाव में छे राजियों और दो किंद्र शासित प्रदेशों में अटामन लोग सभा निर्वाजन छेत्र शामिल थे इस चरण में दिल्ली के सभी साथ सीटिया और हरियाना की सभी दस सीटों परमदान हो रहा था लेकिन जब डिवाइच चंद्रचूर पहुंसते हैं उसके बाद उन्होंने मीडिया से मुखाते होते हैं क्या कुछ कहा है वो एक बार आपको उनकी बाइट सुनवाते हैं फिर बता दें मेरा नीजी जीवन भारती कानून व्यवस्ता और समयतान से जुड़ा हुआ है और आज मैंने मेरा बोर्ट डाल कर बहुत विनम्र भाव से एक नागरिक के रूप में मेरे करतवे का पालन किया है और इसलिए मैं पहले ही कह चुका हूँ कि यह बहुत बढ़ा करतवे है हर आपको बता दें कि अप सात्वे चरण का जो मद्दान होना है उससे पहले यह तस्वीर खुबसूरत तस्वीर देखने को मिली है अप सात्मा चरण एक जून को होना है और नतीजे फिर चार तारीक को आने हैं लेकिन उससे पहले एक माहौल जो क्रिएट करना था पक्ष व कर दिया है जिसके बाद चुनावायोग की तरफ से भी वेपक्ष पर एक कृतन जिकासा किया है कि आखर जो एक माहौल है वो बनाये जाता है लेकिन ऐसा कुछ होता नहीं है लेकिन सबसे अच्छी तस्वीर आज सीजे आई डिवाई चन्सचूर जब पहुंचते हैं तब क उन्हें ये भी कहा था कि आज मैंने अपने अपना वोट डाल कर एक नागरिक के रूप में अपना करतब्य का पालन किया है उन्हें ये भी कहा कि एक नागरिक के रूप में जो उन्होंने करतब्य का पालन किया वो करतब्य भी उस नागरिक का सबसे बड़ा होता है पता द आपके साथ दिवान जो, नमस्कार.